नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर रोहित आनंद। वर्तमान वीडियो में यदि शनि छठे भाव में आकर के कुंडली में विराजित हो जाते हैं और उनका जो कुप्रभाव मिलता है उससे निवारण के कुछ उपाय आपके लिए लेके आया हूं। तो आप ध्यान रखिए कि यदि शनि आपके छठे भाव में हैं और वो आपको गलत फल दे रहे हैं, रोग, ऋण, रिपु का जो भाव है, छठा भाव, उसके अंदर शनि विराजने से जो जो नेगेटिविटी, जो जो नेगेटिव बातें आपके जीवन में हो रही हैं उनसे आप बच सकते हैं यदि आप शनि का व्रत करते हैं। शनिवार के दिन व्रत रखिए आप। इसके अतिरिक्त शनि का यंत्र धारण करिए। शनिवार के दिन काली गाय को यदि आप घी से चुपड़ी हुई रोटी नियमित रूप से खिलाते हैं तो फल अच्छा प्राप्त होगा आपको। इसके अतिरिक्त चार नारियल आपको नदी में प्रवाहित करने हैं, बहते पानी में नदी में प्रवाहित करने हैं, लेकिन मैंने नाला शब्द नहीं बोला है। यदि आप गंदे नाले के अंदर, कई जगहों पे नदी नहीं होती है, तो आप जब भी नदी के आसपास जाएं, वहां से गुजरें तो चार नारियल खरीद के नदी में प्रवाहित करें। गंदे नाले में यदि आप प्रवाहित करते हैं तो बिल्कुल ही उलट फल मिलता है। जो आप परेशानी आप झेल रहे हैं उनमें बढ़ोतरी हो जाएगी यदि आपने इसको गंदे नाले के अंदर डाल दिया। तो इस बात का आप ध्यान रखें। देखिए, मैं आपको कई उपाय बताता हूं। इन उपायों में से जो सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल है, संभव है आप लोगों के लिए करना, वो आप चुन लीजिए कोई भी एक उपाय और उसको करिए। मेरा मतलब ये नहीं है कि मैंने आपको सात उपाय बताए, दस उपाय बताए तो आप दसों के दसों करिए, नहीं। कोई भी एक उपाय जो आपको अच्छा लगता है, जो आपके लिए संभव हो, वो आप कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आपको चमड़े का प्रयोग नहीं करना है, यानी कि लेदर से बना हुआ पर्स न रखें, कपड़े का पर्स रख लें आप, प्लास्टिक से बना हुआ पर्स रख लें, ठीक है। इसके अतिरिक्त जो अटैची होती है, सूटकेस होता है, जूते होते हैं जो कई बार लेदर के होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको वर्जित हैं, आपको नहीं काम में लेनी है जहाँ तक संभव हो। आशा करता हूँ ये सभी जानकारी आपको लाभ प्रदान करेगी, आपका मार्गदर्शन करेगी, ज्ञानवर्धन करा होगा। आप सभी ने मुझे सुना, इसके लिए आपका आभार। नमस्कार।